शाही मतन कड़ाई और एक कप पानी डालकर गलने के लिए 15-20 मिनट तक रखें। अलब पतीली में तेल डालकर दर्म्यानी आच पर गरम करें। फिर इसमें टिमाटर बारी काट कर डाल दें। साथ लाल मिश पाउडर और गरम मसाला पाउडर डालें। इतना भूने के तिमाटर गर जाए। अब इसमें मटन डालकर साथ ही दर्मयान से हरी मिट्च काट कर डाल दें। लीमू बारी काट कर डाल दें। अच्छी तरह इतना भूने के तमाम तेल उपर आजें। अब आखिर में बादाम छीर कर और काजू डालकर पांच मिनट डंपर रखें। मज़िदार शाही मतन कराई तैयार है। तंदूरी नान के साथ सर्फ करें।